हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं kachori की रेसिपी। आप देख ही सकते हैं कितनी फूली फूली और बहुत ही tasty ये कचौरियाँ बनी हैं और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होती हैं। अगर आपकी कचौरियाँ क्रिस्पी नहीं बनती हैं, फ्लेकी नहीं बनती हैं, तो आप इस रेसिपी को फॉलो कर सकते हैं और आपकी कचौरियाँ भी ऐसी ही बनकर तैयार होंगी। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं रेसिपी को। यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है, के अंदर हम तीन कप मैदा डाल लेंगे। यहाँ पे मैंने नाप के रखा हुआ है, ये मेरे पास तीन कप मैदा है और इसे अब हमने इसका आटा लगाना है, इसे नीड करना है। यहाँ पे हम आधा चम्मच नमक का डाल लेते हैं, नमक को थोड़ा मिक्स कर लेंगे और अब इसके अंदर हम डालेंगे ऑयल। यहाँ पे आप चार से पाँच चम्मच ऑयल के डाल लीजिए। यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप यहाँ पे देसी घी, डालडा घी का यूज़ भी कर सकते हैं। ऑयल को मैंने हल्का सा मिक्स कर लिया है, बहुत ज़्यादा क्रम्बल नहीं करना है, बस हल्का सा ही मिक्स करेंगे। और उसके बाद इसके अंदर डालेंगे अजवाइन। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच अजवाइन का डाल लिया है, ये डाइजेशन में हेल्प करेगी आपको, और थोड़ा सा मिक्स कर लिया है। अब हम इसका आटा लगाएंगे। अब मैंने रूम टेम्परेचर पे जो पानी है वो लिया है और इसे हम डो लगा लेंगे। डो हमने काफ़ी टाइट लगाना है, मतलब ऐसा नहीं होगा कि बहुत ही ज़्यादा हार्ड लगा लोगे, ये भी नहीं होगा कि रोटी जैसा लगा लोगे। जो मीडियम डो होता है, मीडियम हार्ड डो होता है, वो आप लगाकर इसको रेडी कर लीजिए। ये आप देख सकते हैं इतना टाइट मैंने डो लगाया है। इसे ढक कर रख देते हैं ऑयल का हाथ लगाते हुए। दस से पंद्रह मिनट आप रेस्ट पे करेंगे। जब तक हमारा आटा रेस्ट कर रहा है तब तक हम इसकी फिलिंग रेडी कर लेंगे। फिलिंग रेडी करने के लिए हमने यहाँ पे एक कप मटर का लिया है। मटर को हम ग्राइंडर में डाल लेते हैं। हमने इसको दरदरा सा पीस लेना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसेंगे और दरदरा पीस लेंगे। यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्च डाल लेते हैं इसके अंदर और इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। अब देखिए इस तरह की आपने पेस्ट बना लेनी है। इस तरह हम इसको ग्राइंड कर लेंगे और इसे अब हम तड़का लगाते हैं। अब हमने तड़का लगाने के लिए पैन रखा है, पैन अच्छी तरह गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर ऑयल डाल लेते हैं दो चम्मच। दो चम्मच तेल के डालकर इसे अच्छी तरह गर्म कर लेंगे और यहाँ पे हींग डाल लेंगे आधा चम्मच के करीब और यहाँ पे एक चम्मच जीरे का डालेंगे और इसे थोड़ा सा क्रैकल कर लेंगे और हींग को थोड़ा सा भून लेंगे इसके अंदर मिक्स करते हुए। जब ये जीरा क्रैकल हो जाएगा तब इसके अंदर डालेंगे हम लहसुन की और अदरक की पेस्ट। एक चम्मच अदरक, एक चम्मच लहसुन की पेस्ट डालकर इसको हमने भून लेना है। लहसुन का कच्चापन अच्छी तरह निकल जाना चाहिए। एक मिनट इसको भून लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा लहसुन है जो ये भून चुका है। और अब हम इसके अंदर डालेंगे हल्दी वन फोर्थ टीस्पून, नमक डाल लेंगे टेस्ट के अनुसार। यहाँ पे एक चम्मच मैंने नमक का डाला है और इसे भी इसी के साथ भून लेते हैं ताकि हल्दी भी अच्छी तरह भुन जाए।
अब हमने इसके अंदर डाल देनी है ग्राइंड की हुई मटर और हरी मिर्च। अब हम इसके साथ इसको डालकर मिक्स करेंगे और पकाएंगे लो से मीडियम फ्लेम पे। तीन से चार मिनट लगेंगे इसे पकने में और उसके बाद ये फिलिंग हमारी रेडी हो जाएगी। और ये थोड़ी सी एक बार तले में लगेगी, उसकी टेंशन नहीं लेनी है। दो मिनट भूनोगे तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर अभी थोड़ा पानी है। इसे हम लगातार चलाते हुए भून लेंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया डाल लेते हैं। धनिया से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं और लगातार चलाते हुए भूनना है। जब आपको लगे कि आपकी फिलिंग ये इकट्ठी हो रही है, बाइंड हो रही है, तो समझ लीजिएगा ये हमारी पक चुकी है और ये अब kachori बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। और देखिए मैं इसको अच्छे तरह चलाते हुए पका रही हूँ, बीच में छोड़ना बिल्कुल नहीं है, नहीं तो ये तले में लग भी सकती है। अब देखिए ये जो फिलिंग है ये तले में लगना भी बंद हो गई है और ये पक चुकी है। अब आपने इसे फ्लेम से नीचे उतार लेना है और ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद इसको हम यूज़ करेंगे। तब तक हम अपना आटा चेक कर लेते हैं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, आटा हमारा अच्छी तरह सॉफ्ट हो चुका है। अब हम एक से दो मिनट इसे नीड करेंगे। अब आपने इसको नीड करना है ताकि ये अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए और इसमें खिंचाव भी आ जाए। तो लीजिए आटा हमारा रेडी हो गया है। अब हमने इसके पेड़े तैयार कर लेने हैं। मीडियम साइज़ के पेड़े हम बना लेंगे। जितने हम रोटी पे यूज़ करते हैं पेड़ा उतना ही लेते हैं और उसी से हमारी कचौरियाँ बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनेगी। अब हमने इसके पेड़े बनाने हैं। आप इसे एक बार इस तरह हाथों में नीड करें ताकि इसमें जो क्रैक्स हैं वो बिल्कुल ना रहें और अच्छी तरह बिल्कुल गोल पेड़े हमारे बने। तो इसी तरह आपने सारे पेड़े इसी साइज़ के बनाकर रख लेने हैं। अगर बिल्कुल छोटी कचौरियाँ चाहते हो तो पेड़े छोटे लीजिएगा, अगर बड़ी चाहते हो तो बड़े लीजिएगा। यहाँ पे हमने चकला लिया है। अब इस पर हल्का सा ऑयल लगाते हुए इसे हमने बेल लेना है। यहाँ पे सूखा आटा इसके ऊपर बिल्कुल भी नहीं लगाना है। छोटे आकार की पूड़ी हमने इस तरह बना ली है। अब इसके अंदर हमने फिलिंग डालनी है। एक चम्मच भर के इसके अंदर फिलिंग का डाल लेंगे। फिलिंग बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए जब आप इसके अंदर आप डाल रहे हो। आपको फिलिंग का टेस्ट इतना ज़बरदस्त आएगा कि आप, आपको मज़ा आ जाएगा kachori खाकर। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसके ऊपर रखने के बाद आपने इसको अंदर की तरफ प्रेस कर देना है और इस तरह जो हमारा आटा है उसे इस तरह फोल्ड करेंगे, इस तरह प्लेट्स बनाएंगे और ये kachori हमारी इस तरह बंद हो जाएगी। एंड में आप इसको पकड़ कर इस तरह घुमा दीजिए और ये इसको बंद कर लेंगे। ये लॉक हो जाएगी, खुलेगी बिल्कुल नहीं। अब अगर आपको लगे कि आटा ऊपर की तरफ ज़्यादा हो रहा है तो आप इसे हटा भी सकते हैं। अब हमने इसे इस तरह बंद करते हुए इसको हल्का सा बेल लेना है। पहले आप अपने हाथों से दबाएंगे, उसके बाद बेलेंगे और बहुत ज़्यादा प्रेशर से नहीं बेलना है, बिल्कुल हल्का सा बेलना है, नहीं तो आपकी kachori फट भी सकती है। बस इसे दबाते हुए हम इस तरह रेडी कर लेंगे और इसी तरह हमने ये सारी कचौरियाँ बनाकर तैयार कर लेनी है। साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, नहीं तो फिर आपकी कचौरियाँ फूलेंगी नहीं। बस इस तरह थोड़ी छोटी सी पूड़ी बनाइए और उसके अंदर फिलिंग डालिए और बंद कर लीजिए। इसी तरह हमने सारे पीस अपने रेडी कर लेने हैं और सभी को पहले एक बार रेडी कर लीजिए, उसके बाद ही फ्राई करेंगे।
अब हम इसे फ्राई करते हैं। यहाँ पे कढ़ाई के अंदर हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल मीडियम से लो फ्लेम पे गर्म करना है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए। इस तरह सेंटर में से आप हथेली से दबाते हुए इसे डालेंगे तो कचौरियाँ आपकी बिल्कुल फूल कर आएंगी। इस तरह मैंने इसको हल्का सा प्रेस किया है हथेली से और अब ऑयल के अंदर डाल देते हैं। अब देखिए मैंने ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया है, आपको पता ही चल रहा होगा। और तीन से चार पीस आप इस एक बार में डालकर छोड़ दीजिए। अभी इसे बार बार टर्न नहीं करेंगे। कचौड़ियाँ तब तक आपने टर्न नहीं करनी है जब तक ये अपने आप ऑयल से ऊपर नहीं आ जाती हैं। ये देखिए ये ऑयल के बिल्कुल ऊपर आ गई हैं। अब हम इन्हें टर्न करेंगे तभी हमारी जो कचौरियाँ हैं बिल्कुल फूली हुई बनेंगी। अगर आप बीच बीच में इन्हें टर्न करते जाओगे तो कचौरियाँ अच्छी नहीं बनेंगी और बीच में फट भी सकती हैं। अब हम इसे लगातार बीच बीच में चलाते हुए बिल्कुल अच्छा गोल्डन होने तक पकाएंगे। दस से बारह मिनट एक लोट को होने में लग जाते हैं। आप देख सकते हैं कितनी ये फूल गई हैं। अब हम इन्हें कलर आने तक ऐसे ही चलाते हुए बीच में पलटी करते हुए पकाते हैं। अगर आपको लगे कि इसमें स्पेस है तो आप थोड़ी सी कचौरियाँ बीच में और भी डाल सकते हैं। आप देखिए ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो गई हैं और इनका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। और बिल्कुल लो से मीडियम फ्लेम पे ही आपने फ्राई करना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं करेंगे, नहीं तो ऊपर से जल जाएंगी और अंदर से ये कच्ची रह जाएंगी। अब ये वाला लॉट हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं, देखने में ही पता चल रहा है कि ये अब तैयार हो चुकी हैं और इसे अब हम नैपकिन के ऊपर निकाल देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारा उस पर एब्जॉर्ब हो जाए। इसी तरह हमने अपने सारे लॉट फ्राई कर लेने हैं। अब लीजिए सारी कचौरियाँ हमारी बनकर तैयार हो गई हैं। बहुत ही ज़्यादा फ्लेकी हैं, क्रिस्पी हैं और tasty हैं ये खाने में। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आगे आपको अगर कोई रेसिपी चाहिए होती है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर किसी ने इस रेसिपी को ट्राई किया है और उसका टेस्ट कैसा आया है वो भी आपको हमें बताना है और हमें फिर एनकरेज मिलता है इसी चीज़ से। ऐसे ही हम आपके साथ बहुत सारी रेसिपी शेयर करेंगे और मेरे पेज पे बहुत सारी रेसिपीज़ हैं, आप उन्हें चेक भी कर सकते हो। चलिए एक kachori मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये लीजिए एक kachori मैं आपको तोड़कर दिखा देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं, ये बिल्कुल फ्लेकी बनी है, इनमें काफ़ी सारी लेयर्स हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे इसे हम इमली की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ग्रीन चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही tasty ये कचौड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आपको रेसिपी कैसी लगी है आप हमें बताइए कमेंट करके। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसे एक बार बनाएंगे तो आपका बार बार बनाने का इसको मन करेगा, मुझ-, मेरी इतनी गारंटी है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है। Thank you for watching this video.